Hello guys, welcome back to our channel the exam beaters. जैसे कि हमारा स्कीम है कि हमें टेंथ का पहले साइंस का पूरा सिलेबस कंप्लीट करना है, तो उसी में आज बायोलॉजी का पहला चैप्टर जो है उसको हम लोग कंप्लीट करेंगे, द लाइफ प्रोसेस। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलते हैं चैप्टर की तरफ। तो ये रहा हमारा चैप्टर लाइफ प्रोसेस। तो पहले लाइफ प्रोसेस की हम लोग डेफिनेशन देख लेते हैं। The process that are necessary for an organism to stay alive. तो मतलब जो प्रोसेस होते हैं जिससे हमारे ज़िंदा रहने के लिए ज़रूरी होता है, तो उसके लिए जैसे एग्जांपल दिया न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन एक्सेट्रा। तो दो क्राइटेरिया जो लिया गया है कि क्राइटेरिया ऑफ लाइफ जो है, पहला है ग्रोथ एंड दूसरा मूवमेंट। उसके बाद जो नेक्स्ट पॉइंट हमारा आता है न्यूट्रिशन। तो न्यूट्रिशन का होता है the process in which an organism takes in food, utilize it to get energy for growth, repair and maintenance etcetera and excrete the waste material from the body. तो न्यूट्रिशन में कितने टर्म्स है इसको याद करना रहना है। पहले intake, utilize, growth, repair, maintenance, excrete. तो ये चीज़ें न्यूट्रिशन के पार्ट होते हैं। ये रहा न्यूट्रिशन की डेफिनेशन। और टाइप्स ऑफ न्यूट्रिशन तो बेसिकली दो टाइप में बताया, ऑटोट्रॉप एंड हेटरोट्रॉप। तो पहले हम लेते हैं ऑटोट्रॉप। ऑटो मतलब सेल्फ, ट्रॉप्स मतलब नरिशमेंट। तो जो सेल्फ नरिशमेंट, जो अपना खाना खुद बनाते हैं उनको ऑटोट्रॉप न्यूट्रिशन बोलते हैं। जैसे एग्जांपल दिया plant, algae, blue green bacteria etcetera. ये जो होते हैं जो खुद से खाना बनाते हैं। जो इसका ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन का जो प्रोसेस है वो फोटोसिंथेसिस के द्वारा ये अपना फूड बनाते हैं। फोटो मतलब light, synthesis to combine, light से कंबाइन होके ये अपना खाना बनाते हैं। और ऑटोट्रॉप में जो रॉ मटेरियल चाहिए वो पहला है carbon dioxide and second is water. उसके बाद यहाँ इक्वेशन दी गई है, इक्वेशन है C C O two plus H two O. Sunlight chlorophyll के प्रेजेंस में होता है, तो C six H twelve O six that is glucose. ये हो गया खाना और ऑक्सीजन जो हम लोग के लिए मिलता है। इन्वर उसके बाद जो नेक्स्ट चीज़ है energy conversion, light solar energy to chemical energy. Energy conversion जो होता है वो light energy to chemical energy जो कि खाने के लिए प्रोड्यूस होता है। रोल ऑफ क्लोरोफिल ये अक्सर पूछा जाता है, तो to trap the sun energy from photosynthesis, to trap the sun energy for photosynthesis. और फैक्टर्स फॉर ऑटोट्रॉपिक न्यूट्रिशन, तो कुछ फैक्टर्स होते हैं energy to chemical energy and splitting of water molecule into hydrogen and oxygen.
उसके बाद जो है reduction of carbon dioxide to carbohydrate और फिर एक कुछ गैसेस एक्सचेंजेस होते हैं तो गैस यूज्ड है कार्बन डाइऑक्साइड जो यूज़ होते हैं, जो बाई प्रोडक्ट निकलता है वो होता है ऑक्सीजन जो हम लोग के लिए काम में आता है। सोर्स ऑफ रॉ मटेरियल तो जितने सोर्स हैं वो कहाँ से कौन सा मिलता है? कार्बन डाइऑक्साइड है वो land plants, air, aquatic plants, water and water and minerals जो मिलते हैं सॉइल से। और फिर दूसरा जो न्यूट्रिशन टाइप है वो है हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन। हेट्रो मतलब अदर्स, ट्रॉफ मतलब नरिशमेंट, तो जो दूसरे पे निर्भर है उनको हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। Example animals, plants lacking chlorophylls like fungi, तो जो फंगाई में क्लोरोफिल नहीं होते वो भी हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन पे डिपेंडेंट होते हैं। तो हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन के कुछ पार्ट्स हैं, तो जैसा है सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन। तो सेप्रोफिटिक न्यूट्रिशन क्या होते हैं? Organism feeds on dead decaying plants और एनिमल मटेरियल, एग्जाम फंजाई, बैक्टीरिया। जो डेड डिकेइंग मैटर से अपना नरिशमेंट लें उनको हम सेप्रोफिटिक बोलते हैं। पैरासिटिक जो होते हैं organism obtain from food from the body of another living host, मतलब किसी दूसरे बॉडी से, लिविंग बॉडी से फूड जो ले उनको पैरासिटिक न्यूट्रिशन बोलते हैं। और पैरासिटिक न्यूट्रिशन दो टाइप के, इंडो पैरासिटिक एंड एक्सो पैरासिटिक। तो इंडो पैरासिटिक क्या होते हैं? जो होस्ट के अंदर हो इंडो और जो है होस्ट के बाहर हो एक्सो। तो इंडो पैरासिटिक का जो है parasites live inside the body of the host, tapeworm और roundworm. Parasites parasites lives on the body of the host, example lice, leech, ये एक्सोपैरासाइट होते हैं। तो एक नोट दिया गया है, the parasites benefits while the host is usually harmed. ये क्या याद करना है कि मतलब पैरासाइट जो होते हैं बेनिफिटेड होते हैं लेकिन होस्ट जो होता है वो हार्म होता है। Example Cuscuta plant, hair style, Amarbel and malarial parasite. और जो थर्ड चीज़ है वो होलोजोइक न्यूट्रिशन होते हैं। तो organism mostly animals take in a whole food and then digest it into smaller particle with enzyme. Example amoeba, paramecium, animals, human beings. उसके बाद फिर आता है स्टेप्स इन होलोजोइक न्यूट्रिशन। तो कुछ स्टेप्स हैं जो होलोजोइक न्यूट्रिशन में आते हैं। तो जो पहला है ingestion, taking in of food. तो पहले तो फूड ले लें। Digestion, breaking down of complex food into simpler absorbable form. Assimilation, utilization of digested food from the from the body. Egestion, removing undigested food from the body. Nutrition in human beings. तो ये एक अलग न्यूट्रिशन टाइप है जिसको हम ह्यूमन बींग्स न्यूट्रिशन बोलते हैं। तो एलिमेंट जिसमें इसमें होता है एलिमेंट्री कैनाल जो होता है उसमें पाया जाता है mouth, oesophagus, stomach, small intestine, large intestine and anus. तो इम्पॉर्टेंट ग्लैंड्स और जूसेस जो निकलते हैं जो क्या बोलते हैं ह्यूमन बींग्स के न्यूट्रिशन में होते हैं। तो पूरा लिस्ट दी गई तो उसमें पहले जैसे माउथ दिया गया तो माउथ में जो ग्लैंड होता है वो सलाइवरी ग्लैंड्स होते हैं और जो इंजाइम या जूस निकालते हैं वो सलाइवरी अमाइलेज और जो फ़ंक्शन होता है इसका कन्वर्ट स्टार्च इनटू शुगर। उसके बाद दूसरा जो है स्टोमक में जो है गैस्ट्रिक ग्लैंड होता है तो ये गैस्ट्रिक जूस निकालता है जो कि kills harmful bacterial that enter the body और हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है और दूसरा काम इसका होता है makes the medium alkaline for the action of pepsin. Pepsin को एक्टिव करने के लिए भी ये काम करता है। और सेकंड जो, फिर जब पेप्सिन निकल गया तो ये क्या करता है डाइजेस्टिव डाइजेस्ट प्रोटीन्स, तो जो प्रोटीन्स होते हैं उनको डाइजेस्ट करते हैं। और उसके बाद तीसरा जो होता है म्यूकस, तो म्यूकस जो है protect the inner lining of the stomach from the corrosive action of hydrochloric acid. जैसा कि हम लोग जानते हैं हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो हार्मफुल होता है इसलिए उसको बचाने के लिए म्यूकस होता है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है स्मॉल इंटेस्टाइन। तो इसमें जो ग्लैंड होता है लीवर होता है और जो जूस निकलता है बाइल जूस। तो इसका एक्शन क्या होता है, इसका रोल क्या होता है, makes the medium acidic from the action of pre pancreatic enzyme. और दूसरा जो होता है break down large fatty molecules into smaller globules so that enzymes can act upon of them. और उसके बाद दूसरा जो ग्लैंड मिलता है वो होता है पैनक्रियास। तो इसका जो काम होता है पैनक्रियाटिक जूस और एमाइलेज ये निकालता है तो कन्वर्ट कार्बोहाइड्रेट टू ग्लूकोज। और ट्रिप्सिन जो होता है converts protein to amino acid और लाइपेज जो होता है convert fat into fatty acid and glycerol. तो इस तरह देखा कि कैसे एलिमेंट्री कैनाल में डिफरेंट डिफरेंट ग्लैंड्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट जूस होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट रोल होता है। तो उसके बाद हमें मिलता है एरोबिक एंड एनारोबिक रेस्पिरेशन के बीच डिफरेंस। इसकी जब डिफरेंस कर दें, डिफरेंस हम लोग देख लेंगे तो इसके डेफिनेशन और एग्जांपल्स भी आपको मिल जाएँगे। तो एरोबिक रेस्पिरेशन होता क्या है, takes place in presence of oxygen, यही इसकी डेफिनेशन है। टेक्स और एनारोबिक क्या होता है, takes place in absence of oxygen, lack of oxygen. और एंड प्रोडक्ट जो होता है एरोबिक में वो होता है carbon dioxide and water. और एंड प्रोडक्ट जो होता है ethanol and carbon dioxide. More energy, तो एरोबिक उसमें क्या होता है, मोर एनर्जी इज रिलीज, और एनारोबिक में क्या होता है, लेस एनर्जी इज रिलीज्ड। और एरोबिक में जैसे कि देख सकते हैं takes place in cytoplasm and mitochondria, anaerobic में takes place in only in cytoplasm. Complete oxidation of glucose takes place, incomplete oxidation of glucose takes place. It, it occurs in most organism, it occurs in certain bacteria, yeast, certain tissues of higher organism, example human, during vigorous exercise when the demand for oxygen is more than supply, muscle cell respire anaerobically for some time when we run. Example, जब हम दौड़ते हैं तो फिर एनारोबिक एक्सरसाइज हमारे कुछ मसल्स करते हैं जिसकी वजह से कम ऑक्सीजन रहता है तो एनारोबिक करते हैं। और इसमें इक्वेशन जो होता है glucose change into pyruvate and pyruvate change into C O two plus H two plus energy. और इक्वेशन इन ईस्ट जो होता है ग्लूकोज चेंज इनटू पायरुवेट और ethanol plus H two plus energy and in muscle cells जब हम भागते हैं तो glucose pyruvic acid lactic acid जो कि जम जाता है, फिर दर्द होता है। इसको दूर करने के लिए गर्म पानी से सेकाई करें तो ये दूर होता है। उसके बाद फिर हम आगे बढ़ते हैं तो हमें मिलता है some common features of respiratory organs. तो लार्ज सरफेस एरिया होता है for greater rate of diffusion in respiratory gas, thin permeable walls to ensure easy diffusion and exchange of gases, extensive blood supply, respiratory organ are richly supplied with blood vessels for quick transport of gases. उसके बाद हमें मिलता है गैसियस एक्सचेंज इन प्लांट। तो जो प्रोसेस होता है वो डिफ्यूज़न होता है और direction of diffusion depends on environmental condition and requirements of the plant. तो पहला जो है डे टाइम में जब होता है तो carbon dioxide dioxide given out during respiration is used for photosynthesis, therefore only oxygen is released which is major activity during the day. Night time में क्या होता है, the only respiration takes place, therefore only carbon dioxide is release which is a major activity during the night. उसके बाद हमें मिलता है गैसियस एक्सचेंज इन एनिमल्स। तो टेरेस्ट्रियल टेरेस्ट्रियल एनिमल्स होते हैं take oxygen from the atmosphere, और जो एक्वेटिक होते हैं जो पानी में होते हैं take oxygen dissolved in water, oxygen content in is low in water, therefore they breathe faster. और ये क्वेश्चन भी आता है कि वाई फिश ब्रीथ फास्टर, तो ये होता है क्योंकि oxygen content is low in water, therefore they breathe faster. In human respiratory system ये दिया गया है। तो पहले एक्सटर्नल नॉस्ट्रिल, फिर nasal cavity, trachea, bronchi, bronchioles and alveoli. Rings of cartilage present in the throat ensure that the trachea air passes does not collapse when there is less air in it. And फिर लंग्स का क्या होता है, present in the thoracic cavity they are spongy elastic bags consisting of bronchi, bronchioles and alveoli. तो फिगर 6.9 एनसीईआरटी में देखोगे 104 पेज पे, तो उसमें इसका फिगर दिया गया है जिसे आसानी से और अच्छे से समझा जा सकता है। और respiration occurs in two phases, एक होता है एक्सटर्नल, एक होता है इंटरनल। तो एक्सटर्नल में क्या होता है, breathing which is mechanical process, मतलब intake of oxygen that is called air. और इंटरनल में होता है सेलुलर रेस्पिरेशन। उसके बाद हम मैकेनिज्म ऑफ ब्रीथिंग देखेंगे। It includes inhalation and exhalation. Inhalation मतलब intake of oxygen and exhalation of out outbreak of oxygen. तो जब हम सांस लेते हैं तो इनहेलेशन बोलते हैं, और जब आप सांस छोड़ते हैं तो एक्सहेलेशन। एक्सचेंज ऑफ गैसेस मिलता है। फिर यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म बाय डिफ्यूजन और animals as the body size is large, diffusion alone is not enough.
Respiratory pigments also required. Respiratory pigment in human being is hemoglobin which is present in red blood corpuscles. It has very high affinity for oxygen. Carbon dioxide is more soluble in water than oxygen, so it get dissolved in blood and it thus transported versus transportation. उसके बाद हमें मिलता है ट्रांसपोर्टेशन इन ह्यूमन बींग्स। तो कैसे हमारे ह्यूमन बीइंग का जो ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम होता है उसको हम लोग बोलते हैं ब्लड। तो it is fluid connective tissue, fluid connective tissue इसको बोलते हैं। कंपोनेंट्स होते हैं इसका, फ्लूइड मीडियम होता है, पहला होता है प्लाज्मा, रेड ब्लड का सेल्स, उसके बाद white blood cells, platelets suspended in plasma, plasma transports food, oxygen, carbon dioxide, nitrogen waste etcetera. और यहाँ कुछ फंक्शंस दिए गए हैं, फंक्शंस ऑफ ब्लड। तो पहला फंक्शन जो transport of respiratory gases, transport of nutrition, transport of waste product और as a defence against infection भी इसको काम किया जाता है। तो ब्लड वेसल्स जो होते हैं arteries, vein and and capillaries. तो आर्टरीज और वेन्स में डिफरेंस है, इसको डिफरेंस देख लेंगे तो इसकी डेफिनेशन भी आप लोग को मालूम पड़ जाएगी। थिक आर्टरीज जो होती है थिक वॉल्ड होती है, डीप सीटेड होती है, carry blood away from the heart, मतलब ये हार्ट से ब्लड को पूरे बॉडी में सर्कुलेट करती है। और वेन्स क्या होता है, thin walled superficial, carry blood to the heart and ये पूरे बॉडी से ब्लड का कलेक्ट करके हार्ट की तरफ लाता है। Carry oxygenated blood, carry deoxygenated blood. और जो वॉल्व्स होते हैं वो एब्सेंट होते हैं, लेकिन वेन्स में वॉल होते हैं प्रेजेंट होते हैं। उसके बाद फिर हम आगे चलते हैं तो हमें मिलता है हार्ट, जो कि आपको पेज 106 एनसीईआरटी में बुक में मिल जाएगा हार्ट का डायग्राम। और इसके कुछ पॉइंट्स है जो याद कर लें आप। It is a muscular organ which work as a pump in the circulatory system. तो पंपिंग पंपिंग सिस्टम भी इसको बोलते हैं। Is it is the size of our fist, एक मुट्ठी बराबर इसकी साइज होती है नॉर्मल हार्ट की जो हम लोग के अंदर होती है। It has two sides which are separated by partition so that the oxygenated and deoxygenated blood do not get mixed up. It has four chamber. तो, तो चार चैम्बर हैं, तो two upper chambers called atria and two lower chambers called ventricles. तो वर्किंग ऑफ हार्ट देखेंगे तो लेफ्ट साइड जो होता है left left atria and left ventricles. तो जो लेफ्ट आर्ट्रियम है relaxes and the oxygenated blood enters it from the lungs through the pulmonary vein. Left atrium contracts and the blood enters the left ventricles through the wall. उसके बाद लेफ्ट वेंट्रिकल्स में नीचे चला है तो फिर left ventricles contract and the blood is pumped into the largest artery. और एओर्टा जो होता है वो लार्जेस्ट आर्टरी माना जाता है। जब इससे होता है तो ये एओर्टा में चला जाता है and is carried to all parts of the body, और यहाँ से फिर एओर्टा से पूरे बॉडी में ब्लड, ऑक्सीजनेटेड ब्लड की सप्लाई हो जाती है। उसके बाद फिर working of the heart right side, तो फिर राइट साइड में क्या होता है, right atrium relaxes and the deoxygenated blood from the body enters it through the superior and the inferior vena cava. उसके बाद जब right atrium contracts and the blood enters the right ventricles through the valve, और वॉल्व के थ्रू, ट्राइकस्पिड वॉल्व के थ्रू ये नीचे वेंट्रिकल्स में आ जाता है। उसके बाद जब right ventricles contract and the blood is pumped into pulmonary artery and is carried to lungs. और एक चीज़ याद रखना, जो आर्टरी और वेंस का होता है, आर्टरी बेसिकली ऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाता है, लेकिन पल्मोनरी आर्टरी जो होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाता है। अनलाइक वेंस जो होता है वो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड ले जाता है, लेकिन पल्मोनरी वेन जो होता है वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड कैरी करता है। और उसके बाद कुछ टर्म्स हैं जो कि याद करना है। Valves unidirectional to prevent the backward flow of blood, तो ये unidirectional to prevent, prevent the backward flow of the blood, backward flow को ये रोकते हैं। और पल्मोनरी वेंस का is the only vein that carries oxygenated, aorta is the only artery that carries deoxygenated blood. और double circulation in man because the blood passes through the heart twice in one complete cycle of the circulation, तो इसलिए हम डबल सर्कुलेशन सिस्टम भी बोलते हैं मैन के हार्ट को, क्योंकि इसमें दो बार, एक बार खून आता है फिर लंग्स में जाता है फिर आता है फिर पूरे बॉडी में जाता है, तो इसलिए डबल सिस्टम बोलते हैं। एंड कैपिलरीज क्या होते हैं, form the connection between arteries and veins, walls are one cell thick only for easy exchange of blood. उसके बाद प्लेटलेट्स क्या होते हैं, plug the leaks of arteries and veins by clotting the blood. Platelets का मेनली काम क्या होता है, क्लॉटिंग ऑफ ब्लड। और लिम्फ क्या होता है, extra cellular fluid similar to the plasma but colourless with lesser protein. Function of lymph यहाँ दिए गए, transportation of digested and absorbed fats from the small intestine, drains excess fluid from the intercellular space back in the blood. और जो हायर एनिमल्स होते हैं उस बर्ड एंड मैमल्स इसमें पाया जाता है। फिर oxygenated blood and deoxygenated blood are completely separate from efficient oxygen supply. This is fulfil higher energy needs and to maintain body temperature. Warm blood animals, तो जो वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं ये मेंटेन करते हैं बॉडी टेम्परेचर को। उसके बाद एक टॉपिक और, amphibians and reptiles have three chambered heart.
Where little mixing of oxygenated blood and deoxygenated blood takes place. Therefore, their body temperature varies with the temperature of the environment. ये कूल ब्लडेड एनिमल्स इनको बोलते हैं क्योंकि इनका टेम्परेचर जो होता है वो एनवायरनमेंट के साथ वेरी करते रहता है। एम्फीबियन और रेप्टाइल्स में थ्री चैम्बर्ड हार्ट होते हैं और हम बर्ड्स और मैमल्स में फोर चैम्बर्ड हार्ट होते हैं। उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन इन प्लांट्स भी देख लेते हैं। तो plants need less energy needs because they do not move and therefore have a slow transport transport system, क्योंकि उनको मूव तो करना ही रहता है, एग्जिस्ट करते हैं तो इनको ज़्यादा ट्रांसपोर्ट सिस्टम की ज़रूरत होती नहीं, तो इसलिए एनर्जी भी लेस ही यूज़ होती है। ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर, तो ट्रांसपोर्ट ऑफ वाटर कैसे होता है? Takes place by xylem tissue present in the root, stem, leaves and it is therefore interconnected. और root cells take up ions from the soil which creates a concentration difference between root and soil. Column of water therefore rises upward, और इस वजह से अपवर्ड होते हैं और पूरे बॉडी में वाटर जाता है। In a very tall plants transpiration creates a suction pressure which pulls the water upward. Importance of transpiration helps in upward movement of water in plants. It regulates the temperature in plants. और फिर ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड कैसे होता है? तो इन प्लांट्स तो take place by phloem tissue. Xylem नीचे पानी ऊपर गया तो जाइलम और फ्लोएम ऊपर से नीचे पूरे हर पार्ट में गया वो फूड होता है। To take place by phloem tissue. Movements of prepared food in plant is called translocation, और जो इस मूवमेंट होता है उसको बोलते हैं ट्रांसलोकेशन। और एक्सक्रीशन, एक्सक्रीशन कैसे होता है? जब biological process of removal of harmful metabolic waste in living organisms. Excretion in human beings, इसका एग्जांपल पेज 110 पे दिया है एनसीईआरटी टेक्स्ट बुक में, वहाँ जाके आप लोग देख लेंगे। और कुछ ऑर्गन्स ऑफ एक्सक्रीटरी सिस्टम होता है तो kidney, ureters and urinary bladders and urethra. Kidney क्या होता है? टू इन नंबर होते हैं, बीन शेप में पाया जाता है, present in abdomen on either side of the backbone. Basic unit is nephron, तो nephron is the fundamental and the basic unit of kidney भी बोला जाता है। और glomerulus, group of capillaries clusters present in Bowman capsule to receive blood from the renal artery and filters it. और बाउमन कैप्सूल क्या होता है? Cup shaped structure which contains glomerulus. और कॉन्वोल्यूटेड ट्यूब्यूल क्या होता है? It's long and reabsorbs vital nutrients like glucose, amino acid, salt, urea and water.
Vital function of kidney क्या होता है? Filtration and removal of nitrogen waste, reabsorption of vital nutrients. Ureters का क्या होता है? Transport the urine formed in the kidney to the urinary bladder. And urinary bladder का क्या होता है? Muscular bag like structures to store urine. ये स्ट्रक्चर यूरिनरी ब्लैडर स्टोर करके रखता है यूरिन और ये मैसेज ट्रांसफ़र करता है ब्रेन को कि यूरिनरी ब्लैडर फिल हो गया और यूरिनेशन की करना है। तो उसके बाद urethra helps in removal of urine when the urinary bladder is full. और फिर आर्टिफिशियल किडनी प्रिंसिपल ये होता है डायलिसिस के थ्रू आर्टिफिशियल किडनी का काम होता है। और एक्सक्रीशन इन प्लांट भी होता है, तो कैसे होता है? Gaseous waste, CO2 in respiration and O2 in photosynthesis are removed by process of diffusion. Excess water is re removed by transpiration. Other waste stored in cellular vacuoles or in leaves which fall off or as gum, resin, etc. in old xylem. Excretion in soil. और कुछ इस चैप्टर के इम्पोर्टेंट डायग्राम्स हैं जो कि आप लोग को अच्छे से क्लियर होना चाहिए। तो जो पहला है ओपन एंड क्लोज स्टोमेटा, उसके बाद stems of nutrition in amoeba, alimentary canal of human beings, digestive system of human beings जिसको बोलते हैं, और respiratory system of human beings, structure of heart, excretory system of human beings, structure of nephron. तो इस तरह हमारे इस चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया और होप आपको पसंद आया होगा। तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Thank you so much.